नमस्ते फ्लीबर बासकीट की आज की दावत में आपका स्वागत है आज मैं आपसे एक ऐसी वेजिटेबल रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो आपकी हाउस पार्टी की जरूर शान बढ़ाएगी मैं बात कर रही हूँ स्टफ टोमाटो वित पनीर जिसे मैं ओनियन और टोमाटो की ग्रेवी के साथ सर्फ करूंगी तो आएए देखते हैं इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए एक कप प्याज का पेस्ट तीन चथाई कप टमाटर प्यूरी देर चम्मच धनिया पाउडर एक चम्मच मिर्च पाउडर आधी चम्मच हल्दी एक चम्मच अद्रक और लहसुन का पेस्ट एक चम्मच गरम मसाला पाउडर एक चोटी चम्मच जीरा एक चोटी चम्मच सौफ पाँच छे काली मिर्च और एक बड़ी इलाइची पाच टमाटर जिन्हें मैंने पहले ही वाश करके रखा हुआ है एक कप ग्रेटेट पनीर दो चमच कुकिंग ओल सबसे पहले मैं सारे टमाटर के उपर वाले हिस्से को काट कर एक साइड रग दूँगे अब मैं इस टमाटर पर एक नाइफ की मदद से कट मारूंगी ताकि इसके अंदर का जो गूदा है वो बाहर इजिली निकल आए अब मैं इस टमाटर का गूदा निकाल लूँगी ऐसे ही हम सारे टमाटर का गूदा निकाल लेंगे झाल आए बाहर शुषबिस का गूदार का बाहर है बाहर वोदार के लिवच्वेए परेंगे, परेंगे, ज हम सारे दोदार का रहर लूदा रगरी झाल भी ऐग बाहरे मैं रग्राव भी जीमाटर का पाली जो गुदा मैंने टमाटर से निकाला हुआ है उसको मैं रफली चॉप कर लूगी तागी मैं उसे ग्रेवी में यूज कर सको अब मैं पनील लूगी और इसमें पनील लूगी और इसमें तोड़ा सा नमक मिलाऊंगी थोड़ी हल्दी और इसको मिक्स कर दूगी मैं इसे अपने हाथों से मैश करूँगी ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए अब मैं इस पनील के मिक्चर को एक एक टमाटर में अच्छे से भरूँगी थोड़ा पुश करूँगी ताकि यह मिक्चर अच्छे से फिल हो जाए अच्छे से फिल हो जाए में हर एक टमाटर को गवर कर दूंगी मैंने एक पैन में तेल गरम कर लिया है अब मैं इसमें जीरा, सौप, काली मिर्च और बड़ी हिलाइची डालूंगी अब एक क्रैकल होने लगे हैं तो इसमें मैं अब ओनियन पेज डालूंगी में पज़शनी हिजिदयों जखने हो error इसकोसे करोंगी तब तक इसको इसको फ्राइ करोंगी तब तक इस ब्राउन हो जाए अब एप हैढ ऑभी कियां आब यह यह लाइफ ब्राउन होगी है मैं इसमें टॉमाटो प्यूरी और जो हमने टमाटर का गूदा निकाला था उसको एट करूँगी अब मैं इसमें अद्रक और लेस्टन का पीस जालूगी फिर मैं इसमें अरा धनिया पाउडर, हल्दी और लाल मिश जालूगी और अच्छे से मिक्स करूगी मैं इस मिक्षर को तब तक सौटे करूँगी जब तक ये अपना तेल ना छोड़ते अब मिश में थोड़ा सा पानी एट करूँगी ताकि ये थिक ग्रेवी में चेंज हो जाए झाल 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 अब इस ग्रेवी में बॉइल आ गया है तो इसमें मैं अब गरम मसाला पाउडर नमक डालोगी और इसको अच्छे से मिक्स करोँगी अब मैं इन टमाटर को इस तरह ग्रेवी के अंदर रख दूँगी और इन्हें थोड़ा सा ग्रेवी से कवर कर दूँगी ताकि इन में ग्रेवी अच्छे से मिक्स हो जाए अब मैं इस पैन को कवर कर दूँगी और तब तक कुक करोगी जब तक कि ये सॉफ्ट ना हो जाए अब मैं इन टमाटर को धीमी आज पर पकाऊंगी और इन्हें ओवर कुक नहीं करोगी ताकि ये पनीर और टमाटर आपस में मिले नहीं इन्हे सिर्फ मैं सॉफ्ट रखोंगी पंद्रा मिनिट के बाद मैं चेक करोगी कि ये स्टफ टमाटो कुक हुए या नहीं ये सॉफ्ट हो गए है अब ये कुक हो चुके है तो मैं आप गैस आफ कर देती हूँ अब ये स्टफ टमाटो विद पनी तयार हो गए है अब मैं इसकी प्लेटिंग करते हूँ आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो जरू सब्सक्राइब कीजिए फ्लेवर बास्केट के यूटूब चैनल पर